नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ओटीटी पे रिलीज हुई एक स्पेनिश फिल्म के बारे में जिसका नाम है नोवेयर। ये एक सर्वाइवल थ्रिलर फिल्म है जहाँ पे इसको देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है इसको मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे लिए मूवी एक अच्छी वेल रिटर्न मूवी साबित होती है। मतलब दोस्तों, कितने दिनों बाद एक बढ़िया सर्वाइवल थ्रिलर मूवी देखने का जो मज़ा आया है मैं आपको क्या बताऊं। अभी लगातार कुछ दिनों से मैं, मैं सर्वाइवल मूवीज़ देख रहा था, जहाँ पे पिछले ही दिनों मैंने इनसाइट करके एक सर्वाइवल मूवी देखी थी और वो मूवी सर्वाइवल के नाम पे एक भद्दा मजाक था। लेकिन आज Nowhere मूवी को देख के ये साबित हो गया है कि अभी भी ऐसे फिल्म मेकर बचे हैं जो एक अच्छी सर्वाइवल मूवी बना सकते हैं। फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म की कहानी डिस्टोपियन फ्यूचर पे आधारित है। मतलब अगर इसको मैं सिंपल भाषा में समझाऊं तो कलयुग की चरम सीमा, जहाँ पे लोग एक दूसरे को मारने को भी नहीं कतराते, वहाँ की जो गवर्नमेंट है वो फेल हो चुकी है, न्याय व्यवस्था नहीं है, लोग एक दूसरे पे आतंक मचा रहे हैं, हर जगह मार काट ही हो रहा है। वैसे में निको और उसकी प्रेग्नेंट वाइफ मिया अपने को सर्वाइव करने के लिए एक कंटेनर में जा छिपते हैं और अपनी कंट्री स्पेन को छोड़ के आयरलैंड की ओर रवाना होते हैं। लेकिन वहाँ के जो मार धाड़ करने वाले लोग हैं वो उस कंटेनर का पता लगा लेते हैं। अब वैसे में वहाँ पे वो सभी लोगों को मार देते हैं, लेकिन जो मिया है वो कंटेनर पे कहीं पे छुप जाती है। अब वो जो कंटेनर है वो ओशियन के बीचों बीच फंस जाता है। अब क्या खुद प्रेग्नेंट मिया खुद सर्वाइव कर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए आपको पूरी मूवी देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों, मैं हर बार कहता हूं कि सर्वाइवल थ्रिलर मूवी का एक ही मकसद होता है कि वो जो कैरेक्टर है क्या आप उससे कनेक्ट हो पाते हो या नहीं, वो जो महसूस कर पा रहा है क्या आप उसको महसूस कर पाते हो या नहीं। आपको ये सोच में आना चाहिए कि यार ये बच सकता है या नहीं। वो सारी फीलिंग आपको इस मूवी में देखने को मिलेगी। मतलब सच बता रहा हूँ, जिस प्रकार से मिया उस कंटेनर में फंस जाती है और वहाँ पे एक भी ऐसी चीज़ नहीं होती जो उसको बचाने में कामयाब रहे, तो वो देखने में सच में आपको फील आ जाती है कि इस बार मिया नहीं बचने वाली। इसके अलावा मिया खुद प्रेग्नेंट होती है तो वो कितना चीज़ उठा सकती है, वो भारी भरकम चीज़ भी नहीं उठा सकती और वो अपने बच्चे का जो पेन है वो भी सहन कर रही है, तो वो देखने में एक पीड़ा वाली जो फीलिंग है वो भी आपको फील होगा। इसके अलावा मिया जिस प्रकार से एक एक चीज़ को कोसती है और वही चीज़ उसको सर्वाइव करने में जब मदद करती है, वो देखने में भी सच में मज़ा आ रहा था। और फिल्म में बहुत सारे ऐसे सीन हैं जो आपको सच में रोंगटे खड़े कर देंगे। मतलब कुछ कुछ सीन तो मैंने प्रिडिक्ट ही नहीं किए थे, भाई ऐसा भी कभी कोई दिखा सकता है। अगर मैं आपको एक स्पॉइलर दूं तो फिल्म में मिया खुद डिलीवरी करती है अपनी खुद की। वो सीन आप देखोगे ना, आपके हक्के बक्के निकल जाएंगे, आपकी आंखें पूरी की पूरी फटे फटी रह जाएगी। इतना खतरनाक वो सीन था। मतलब मैं वो सच में देख के शौक में पड़ गया था। और फिल्म में ऐसे बहुत सारे सीन हैं। मिया जिस प्रकार से सर्वाइव करती है अपने बच्चे को बचाने के लिए, वो सच में शानदार था।
एक माँ अपने बच्चे को बचाने के लिए किस हद तक जा सकती है वो आपको इस मूवी में देखने को मिलेगा। और सच में मियाँ की जगह अगर मैं या फिर आप लोग में से कोई भी व्यक्ति होता ना तो भी इतना साहस नहीं कर पाता जो मियाँ ने किया है। आखिरी दम तक वो लड़ी है, अपने बच्चे को बचाया है और देखने में सच में मजा आ रहा था। ये फिल्म एक out and out survival thriller film है जो सभी को देखनी चाहिए। मैं शुरुआत से लेके अंत तक फिल्म के साथ जुड़ा रहा, फिल्म ने मुझे कहीं पे भी बोर नहीं किया। हाँ, ये एक सिंगल सर्वाइवल मूवी है, मतलब एक सिंगल कैरेक्टर वहाँ पे फंस जाता है, तो यहाँ पे डायलॉग्स की कमी रहेगी, आपको विजुअली सभी चीज़ को एनालाइज करना होगा। लेकिन जिस जिसको इस प्रकार की मूवी देखना पसंद है उसको तो मज़ा ही आ जाने वाले हैं। इस मूवी की जो लेंथ है वो एक घंटे पचास मिनट की है और ये मूवी आपको नेटफ्लिक्स पे हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगी। मैं इस मूवी को दूंगा 8.5 आउट ऑफ 10 स्टार्स। आपके रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।